तो अगर आपके हस्बैंड बहुत बिज़ी हों और वो इस मकर संक्रांति में कहीं बाहर नहीं जा पा रहे हों कि तिलकुट लेके आए या कुछ स्पेशल लेके आए, और आपको अपना मकर संक्रांति बहुत स्पेशल बनाना है क्योंकि फेस्टिवल तो साल में एक ही बार आता है, तो उसके लिए तो फिर हमें एक साल का वेट करना पड़ेगा। तो हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज हम लोग बनाएंगे बहुत ही कम इंग्रेडिएंट का यूज़ करके मकर संक्रांति के लिए एक स्पेशल बर्फ़ी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये स्पेशल बर्फ़ी बनाने का प्रोसेस। तो उसके लिए हमने कढ़ाई को गैस पे रख लिया है और इसको गर्म होने देते हैं मीडियम आंच करके। और इसमें हम डाल दे रहे हैं अब तिल। तिल मैंने सफ़ेद वाला लिया है, तो जब बर्फ़ी आप बना रहे हैं तो सफ़ेद वाला तिल यूज़ करिए, इसका टेस्ट बर्फ़ी में काफ़ी अच्छा आता है। तो इसको हम मीडियम आंच करके बिल्कुल भून लेंगे। ध्यान रहे आपको लगातार चलाना है, वरना तिल को जलने में टाइम नहीं लगता है। तो इसी तरीके से हम इसको भून लेंगे मीडियम आंच पे। तो तिल को हम लगातार ऐसे ही भुनते रहेंगे तब तक जब तक कि तिल से थोड़ा चटचट या पटपट की आवाज़ ना आने लगे। जब ऐसे कुछ आवाज़ आने लगता है तो समझ लीजिए आपका तिल अच्छे से अब भुन चुका है। और ये आप देख सकते हैं तिल का कलर भी चेंज हो चुका है और हमारा तिल बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और तिल को तुरंत किसी और बर्तन में निकाल लेते हैं। तो ये देखिए हमने तिल को दूसरे बर्तन में यहाँ पे निकाल लिया है। तिल अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसको हम लोग ठंडा होने देते हैं। चलिए तब तक स्टार्ट करते हैं बर्फ़ी बनाने का प्रोसेस। तो यहाँ पे हमने उसी कढ़ाई में ऐड कर दिया है मिल्क। ये मेरा फुल क्रीम मिल्क हमने लिया हुआ है। तो इसका बेसिकली हमें बनाना है आ, मावा, खोया बनाना है इसका। तो अगर आपके पास खोया या मावा हो तो आप उसका भी तुरंत यूज़ कर सकते हैं। तो मेरे पास नहीं है तो इसलिए मैं पहले मावा या खोआ बनाऊंगी, फिर उसके बाद बनाएंगे हम लोग बर्फ़ी। तो इस तरीके से हम दूध को अच्छे से चला के बिल्कुल इसको गाढ़ा करेंगे। पर ये जो इस तरीके से बनाते हैं हम लोग कि दूध को पहले गरम करेंगे अच्छे से, उसको खौलाएंगे, उसको हल्का खोया जैसा बनाएंगे, एकदम जैसे मार्केट में मिलता है वैसा नहीं करके, तो बर्फ़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो आप इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई करिए। अदरवाइज़ आपको जल्दी बनाना है तो आप खोया या मावा का यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हम चलाते रहेंगे कि दूध नीचे से पकड़े ना या दूध में मलाई ना जमे। तो इस टाइम पे मैं ऐड कर दे रही हूँ अभी चीनी। दूध हमारा अच्छे से खौल चुका है, ऑलमोस्ट ये आधा हो चुका है। तो चीनी जो है आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं कि आपको कम मीठा खाना है या ज़्यादा मीठा खाना है, उसके हिसाब से आप चीनी अपना ऐड कर सकते हैं। और उसको खूब अच्छे से हम लोग मिला लेंगे। दूध को ये जलाने में या मावा बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है, पर यकीन मानिए कि जो बर्फ़ी बनके तैयार होगी वो भी बहुत ही स्पेशल बर्फ़ी बनके तैयार होने वाली है।
तो इस टाइम पे मैंने इसमें ऐड किया हुआ है दो टेबलस्पून मिल्क पाउडर, जो कि टोटली ऑप्शनल है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, आप नहीं भी ऐड कर सकते हैं। मैंने बस इसलिए ऐड किया क्योंकि मेरा जो खोया का ये क्वांटिटी होने वाला है ये थोड़ा कम होता, क्योंकि मिल्क कम था, इसलिए मैंने थोड़ा मिल्क मिल्क पाउडर ऐड किया हुआ है। तो आप ऐड कर सकते हैं अगर आपके साथ भी ये सेम केस होता है, अदरवाइज़ ये मिल्क पाउडर टोटली ऑप्शनल है। तो हम देखिए खूब अच्छे से इसको लगातार ऐसे चला के इसको दूध को जलाएंगे अच्छे से। मिल्क पाउडर हमने ऐड कर दिया है, आप देख सकते होंगे, आपको कलर से भी लग रहा होगा कि थोड़ा सा मिल्क का कलर चेंज हुआ है। ये देखिए आप देख सकते हैं कितने, कितना अच्छा कलर हो गया है मिल्क का अब, और ऑलमोस्ट हमारा खोया बनके तैयार है। तो इस तरीके से हम इसको चलाते रहेंगे अभी धीमी आंच करके बिल्कुल। और इस टाइम पे देखिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच, एक चम्मच भी नहीं है, उससे कम ही है क्योंकि मेरे खोए का क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है। ये देसी घी मैं ऐड कर रही हूँ, इससे क्या होगा कि खोया कढ़ाई में चिपकेगा नहीं और बर्फ़ी जब हम लोग जमाएंगे तो वो भी खूब अच्छे से जमेगा। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड कर देंगे देसी घी और खूब अच्छे से इसको मिला लेंगे कुछ इस तरीके से। और ये देखिए खोया बन के बिल्कुल तैयार है। बिल्कुल ऐसी ही कंसिस्टेंसी हमें रखना है। इन केस आप मावा या खोया यूज़ कर रहे हैं तो उसको भी हमें ऐसी ही कंसिस्टेंसी में लाना है। तो इस टाइम पे हम ऐड कर देंगे इसमें तिल, और ध्यान रहिए पूरा तिल मत ऐड करिएगा, थोड़ा सा तिल आप बचा लीजिएगा। और तिल ऐड करने के बाद हम खूब अच्छे से मिला लेंगे। मिलाने के बाद अगर आपको लगे कि तिल का क्वांटिटी और रखना है तो आप थोड़ा तिल और ऐड कर दीजिएगा और थोड़ा सा तिल आप बचा लीजिएगा। तो इस तरीके से हम इसको अच्छे से मिला लेंगे कुछ इस तरीके से, और एक दो मिनट इसको और पकाएंगे। हमारी बर्फ़ी जमने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगी। और ये देखिए ये परफेक्ट कंसिस्टेंसी है बर्फ़ी को जमाने के लिए। तो हमारी बर्फ़ी, हमारा ये बिल्कुल तैयार है बर्फ़ी जमाने के लिए। तो चलिए अब एक प्लेट को हम ग्रीस कर लेते हैं। तो इसमें हमने घी लगा दिया है, एक ट्रे का यूज़ कर रही हूँ और यहाँ पे हमने घी लगा दिया है बर्फ़ी जमाने के लिए। तो ये देखिए अब हम इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे जिस बर्तन को हमने घी लगा के पॉलिश किया हुआ है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और ये देखिए यहाँ पे मैं एक स्पून की हेल्प से बर्फ़ी जमने के लिए इसको अच्छे से सेट कर ले रही हूँ। तो आप किसी भी चिकने चीज़ का यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा उसमें पानी लगाइए, वरना उसमें फिर ये जमने लगता है, बहुत ज़्यादा चिपक जाता है तो अच्छे से वो सेट नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से पानी लगा लगा के आप इसको सेट कर लीजिए, अच्छे से प्लेन कर लीजिए बिल्कुल।
तो ये देखिए यहाँ पे हमने बर्फ़ी को अच्छे से प्लेन कर लिया है बिल्कुल इसको जमने के लिए। तो इस टाइम पे हम चाकू की हेल्प से सेम जैसे हमने स्पून में पानी लगा के इसको सेट किया था, ठीक उसी तरीके से हम चाकू में पानी लगा लगा के इसको एक शेप दे के कट कर लेंगे। जो भी शेप आपको पसंद हो आप उस तरीके से कट कर सकते हैं। चाकू में भी पानी लगा के हम इसी तरीके से इसको कट कर लेंगे और आधे से एक घंटे बाद हमारी बर्फ़ी जम के तैयार होगी। आधे से एक घंटे बाद हम बर्फ़ी को तोड़ लेंगे। तो आप इसको बहुत लंबे समय तक के लिए मत रखिएगा कि आप पूरी रात के लिए छोड़ दीजिए या फिर फ्रिज में रख दीजिए, नहीं, ऐसी गलती मत करिएगा। आप इसको आधे से एक घंटे के बीच में बर्फ़ी को यहाँ से हटा लीजिएगा, उसको आप तोड़ के रख लीजिएगा। बहुत ही आसानी से ये अलग हो जाएंगे और बर्फ़ी बहुत अच्छे से जम जाएगी आपकी।
और हाँ, जो तिल हमने बचाया हुआ था जब हम खोए में तिल को ऐड कर रहे थे, तो बर्फ़ी जमाने के बाद जब प्लेन हो जाता है तो उसके ऊपर ऊपर से हम वो तिल को डाल देंगे और उसको स्पून की हेल्प से अच्छे से उसमें सेट कर देंगे बिल्कुल। तो ऊपर ऊपर से वो तिल दिखता रहेगा, कुछ इस तरीके से देख सकते हैं आप।
और ये देखिए बर्फ़ी बन के बिल्कुल तैयार है। गाइज़ ये रेसिपी आप लोग इस मकर संक्रांति में ज़रूर ट्राई करिएगा और आप सबको हमारी तरफ से मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much.